हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो देखिए, आज मैं लेके आई हूँ Diwali special बहुत ही जल्द बनने वाली मिठाई की रेसिपी। तो वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, मिठाई बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ नॉन स्टिक की कढ़ाई। अगर आपके पास नॉन स्टिक की कढ़ाई ना हो तो आप लोहे की में बना सकते हैं, लेकिन अगर कोशिश कीजिएगा नॉन स्टिक की कढ़ाई हो, क्योंकि मिठाई इसमें चिपकती नहीं है। तो देखिए, इसमें डाल दिया है मैंने एक कप भरकर दूध। ये फुल क्रीम दूध था, तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से लीजिएगा दूध। तो देखिए, इसमें मिला दिया है मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप चाहे इसकी जगह देसी घी भी डाल सकते हैं, लेकिन रिफाइंड से इस मिठाई के अंदर बहुत ही अच्छी शाइनिंग आती है। तो देखिए, इसे इसमें डालेंगे हम एक कटोरी मिल्क पाउडर और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डालकर हम मिला लेते हैं। तो देखिए, मैंने अभी गैस नहीं जलाया है, मैं पहले ही ये प्रोसेस कर रही हूँ। उसके बाद जब अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे, उसके बाद ही हम इसे गैस पे रखेंगे। तो देखिए, सभी अच्छी तरह से मिलकर तैयार हो गया है। तो रिफाइंड ऑयल भी अच्छी तरह से मिल गया है और मिल्क पाउडर भी अच्छी तरह से मिल गया है। तो देखिए, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी तरीके से इसे घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो देखिए, मैंने इसे गैस पे रख दिया है। अब गैस को हम जला देते हैं। तो अच्छी तरह से इसमें उबाल आ जाए, फुल फ्लेम पे ही हम इसे पका लेते हैं। फ्रेंड्स, बिल्कुल झटपट से बनने वाली मिठाई है और इसमें कुछ ज़्यादा सामान भी नहीं लगता है। तो देखिए, दूध में अच्छी तरह से उबाल आना शुरू हो गया है। तो इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। दिवाली के स्पेशल मौके पर आप इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स को खिलाइए, मेहमानों को खिलाइए, आपको देखिएगा सभी को बहुत पसंद आने वाली मिठाई है। तो देखिए, दूध में अच्छी तरह से उबाल आते ही हम इसमें ऐड कर देंगे तीन चम्मच चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा, क्योंकि मिल्क पाउडर में भी थोड़ा सा मिठास होती है। तो चीनी आप अपने हिसाब से डालिएगा, कम या ज़्यादा। तो चीनी डालकर भी अच्छी तरह से इसे पका लेते हैं। तो देखिए, इसे पकते पकते देखिए कुछ इस तरीके का हो गया है पकते हुए। तो इसे देखिए दो तीन मिनट हो गए हैं इस तरीके से पकते हुए। तो देखिए, हम इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे। तो ये देखिए, तीन चार मिनट में ही अच्छी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। तो जितना भी ये साइड में लगा हुआ है, छुटाते हुए हम इसे इस तरीके से लगातार चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई में बिल्कुल भी ना लगे। तो देखिए, अच्छी तरह से ये बनकर तैयार हो गया है। देखिए, कढ़ाई को भी छोड़ने लगा है।
फ्रेंड्स, इस टाइम पे आप इलायची का पाउडर ऐड कर दीजिएगा। मैं भूल गई थी, मैंने बाद में ऐड किया है। तो आप इस टाइम पे थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप जो भी डालना चाहें इसके अंदर, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए इसे ठंडा कर लेते हैं। तो मैंने कर लिया इसे प्लेट में और इसे ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए मैंने अब मिलाया इसमें इलायची का पाउडर। उस, अगर आप उसी टाइम पे मिला देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो देखिए अच्छी तरह से मिला लेते हैं इसे और अच्छी तरह से मिलाकर हम इसे फ्रीज़ में रख देते हैं ठंडा होने के लिए और फिर उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो रख देते हैं इसे फ्रीज़ के अंदर। तो देखिए मैंने इसे फ्रीज़ के अंदर रख दिया था, तो मैं इसे 10 मिनट के बाद निकाल रही हूँ। तो देखिए अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए देखिए हाथ पे लगा लेते हैं हम इस तरीके से घी, हाथ पर घी ग्रीस कर लेते हैं और इस तरीके से हम इसके पेड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं। आपको इसकी शेप जो भी देनी है आप वो दीजिए। तो देखिए मैंने तो कुछ इस तरीके से बनाया था मिठाई को। तो देखिए इस तरीके से बनाकर उंगली से हम प्रेस कर लेते हैं ताकि जो हम इसमें ड्राई फ्रूट लगाएं वो अच्छी तरह से चिपक जाएं इसके ऊपर। तो इसी तरीके से सभी तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कितने लाजवाब से हमारे पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो देखिए कितनी शाइनिंग वाली मिठाई बनकर तैयार हुई है और खाने में तो इसका कोई जवाब नहीं है फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप कब बना रहे हैं Diwali special में, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगी हो तो मुझे वीडियो को लाइक दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आपको ये मिठाई की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे ऐसी ही कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।